बरसों पहले पुष्पगढ़ नाम का एक अरण्य हरियाली से खिलखिलाता हुआ खुशहाल था। उस जंगल पर शेर का शासन चलता था, पर ये बात बाघ को कतई पसंद नहीं आती थी।
हम्म, उस शेर को तो जंगल पर शासन करने आता ही नहीं। एक बार मुझे अधिकार मिल जाए तो उसे बताता हूँ हुकूमत कैसे चलाते हैं। मैं किसी भी अल्प जीवों के साथ अन्याय होने नहीं दूंगा।
इस तरह बाघ सभी जानवरों के पास जाकर बढ़ चढ़कर बोला करता। शेर भी उसके पास आए सभी जानवरों से ऐसी ही बातें किया करता था।
इतने बरसों से आप सबको अपने सीने से लगा कर रखा है मैंने। हाँ, बाघ तो क्या, खुद उसको जन्म देने वाला भी मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता, क्योंकि मैं आप सबका हूँ और आप सब मेरे।
यूं शेर सबसे कहा करता। जंगल के कुछ जानवर शेर के पक्ष में थे तो कुछ बाघ के पक्ष में। इन दो झुंडों में अपने नायक को लेकर बहुत बहसबाजी होती। अपने अपने नायकों के नाम पर ये एक दूसरे से भिड़ भी जाते थे। उसी जंगल में एक युवा हाथी भी था। उस हाथी की बाघ के साथ घनिष्ठता थी। बाघ जो भी कहता हाथी उसे माना करता था। एक दिन भालू बाघ के खिलाफ बात करता हुआ दिखाई दिया।
देखो, मैं तुम्हें बचपन से जानता हूँ, अच्छे दोस्त भी हैं, पर अगर तुमने बाघ के खिलाफ कुछ भी कहा तो याद रखना दोस्ती नहीं रहेगी। अच्छा, तो क्या तुम सब हमारे शेर राजा के खिलाफ कुछ नहीं कहते? तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मुझसे ऐसे बात करने की?
हाथी ने भालू से झगड़ा मोल लिया। इसी तरह उसने हिरण से भी लड़ाई की, खरगोश के साथ भी लड़ाई कर ली। इसी तरह जंगल के कई जानवरों के साथ उसने झगड़ा मोल लिया था। भले ही उनमें से कोई उसका दोस्त भी होता, वो आगे पीछे की बिना सोचे उनसे लड़ाई कर लिया करता। ये सब उस छोटे से हाथी के दादा हाथी ने देख लिया था।
ओ हाथी, तुम्हें पता चल भी रहा है कि तुम क्या कर रहे हो? ये सब तुम्हारे दोस्त हैं। दादाजी, आप नहीं जानते, हमारे नायक बाघ के खिलाफ ये सब कैसी कैसी बातें कर रहे हैं। फिर तुम भी तो उनके नायक शेर को भला बुरा कह रहे हो ना?
हाँ तो कहूँगा ना, वो शेर बड़ा ही दुष्ट है, इस जंगल पर ठीक से शासन नहीं करता। फिर भला उस शेर और हमारे बाग में कैसी तुलना?
बड़े विश्वास के साथ उसने सवाल किया। इस पर दादा हाथी ने हंसकर कहा,
<laughs> ठीक है, तो आज रात तुम मेरे साथ चलना। कहाँ दादाजी? बताता हूँ।
दादाजी का कहा छोटे हाथी ने मान लिया। फिर रात हो गई। दादा हाथी और छोटा हाथी दोनों साथ में कहीं निकल पड़े। बहुत दूर तक जाने के बाद
दादाजी अब कहाँ लेकर आए हो? एक बार वहाँ देखो।
दादा हाथी ने इशारा कर कहीं देखने के लिए कहा। छोटा हाथी वो देखकर आश्चर्यचकित हुआ। उसने देखा कि बाघ और शेर साथ में बैठकर गप्पे शप्पे लड़ा रहे थे।
दादाजी ये क्या है? मैं ये बचपन से देखता आ रहा हूँ, ये सब यूँ ही चलता है। ये तो एक दूसरे के साथ अच्छे से ही रहते हैं, बीच में हम जैसे भोले भाले जानवर ही पिसे जाते हैं।
दादाजी के समझाने पर छोटे हाथी को दुनिया की रीत समझ में आई। अगले दिन हमेशा की तरह sher aur bagh एक दूसरे के खिलाफ बात करते हुए नजर आए। छोटे हाथी को ये देखकर बहुत आश्चर्य हुआ। उस दिन से आगे पीछे की बिना सोचे अपने दोस्तों से लड़ाई नहीं किया करता। सभी के साथ मिलजुल कर रहने लगा था हाथी। गर्भवती हथिनी। बहुत समय पहले रत्नगिर नाम का एक जंगल था। उस जंगल में एक हथिनी थी। हथिनी शेर की गुफा के पास ही रहती थी। शेर उससे जो भी करने को कहता, हथिनी मना किए बिना किया करती। कब किस बात से शेर खुश हो जाए और हथिनी को जंगल के मंत्री पद के लिए चुन ले, यही सोचा करती थी। बाकी जानवर हथिनी के बारे में तरह-तरह की बातें किया करते थे। कुछ समय बाद हथिनी गर्भवती हो गई। हिरण हथिनी के पास आई। क्या बात है हथिनी जी, सुना है तुम गर्भवती हो गई हो। इन दिनों में अपना बहुत ध्यान रखना होता है। ऐसा कहकर हिरण ये खाना चाहिए वो खाना चाहिए कहकर कई सावधानियां समझाने लगा।
हाँ हाँ, अब बस भी, मुझे काम है, मैं बाद में मिलती हूँ।
इस तरह हिरण की बात को अनसुनाकर हथिनी वहां से खिसक कर चली गई। हिरण भी वहां से चला गया। जंगल में रहने वाले कोई भी जानवर हथिनी से कुछ भी कहते वह उस पर ध्यान नहीं दिया करती थी।
मृगराज, मैं गर्भवती हो गई हूँ।
ऐसे बड़े ही हर्षित होकर कहने लगी। शेर उसकी बात सुनकर हंस पड़ा।
<laughs> सही है, वैसे भी तुम अब बूढ़ी हो रही हो, अब तुम्हारा आने वाला वारिस मेरी सहायता करेगा।
हथिनी को समझ नहीं आया कि क्या उत्तर दे।
और हाँ, कहना भूल गया, शेरनी को तुम्हारी मदद की जरूरत पड़ेगी। मैं कल गुफा में नहीं रहूंगा। ठीक है मृगराज।
ऐसा कहकर वहां से चली गई। उसके अगले दिन सवेरे जल्दी उठकर हथनी दौड़ते हुए शेर की गुफा की ओर निकल पड़ी। जब वो दौड़ रही थी तब फिर से उसका सामना हिरण से हुआ। दोस्त, ये तुम ऐसे क्यों दौड़ रही हो? ऐसी स्थिति में इतना श्रम सही नहीं।
हाँ ठीक है ठीक है,
कहकर चली गई। एक मिनट, पास में ही मेरी हिरनी गर्भ से है। सभी जानवर उसको सावधानियां बताकर जा रहे हैं। तुम भी आकर कुछ बता जाओ ना।
हाँ हाँ, फिर कभी आती हूँ, अभी थोड़ा काम है।
ऐसा कहकर हथनी चली गई। शेरनी के पास पहुंची। शेरनी ने कम से कम झूठे मुंह उसका हाल भी नहीं पूछा।
सुन हथिनी, नदी के पास जाना और मेरे लिए नहाने का पानी ले आना। और सुना है उस भालू के पास आहार है, वो भी लेती आना। मेरा मुंह क्या देख रही हो? जाओ जाकर लोमड़ी के पास कुछ जरूरी चीजें हैं, उसे ले आना।
इस तरह एक के बाद एक काम देकर उसे दौड़ाने लगी। गर्भ से रही हथनी थकने पर भी हर काम पसीना बहाते हुए करती रही।
मृगराज आएंगे तो मेरे काम से खुश हो जाएंगे,
ऐसे सोच रही थी। वो सोच ही रही थी कि शेर आ गया। हथनी ने सामने जाकर उसका स्वागत किया।
हाँ, तो तुमने सारे काम कर लिए ना? ठीक है, अब जाओ और कल सवेरे आकर शेरनी को टहलने के लिए ले जाना।
ऐसा कहकर शेर उसकी ओर देखे बिना ही गुफा के भीतर चला गया। हथनी बहुत निराश हुई, पर खुद को ही बहलाकर घर वापस चली गई। वो जब यूं जा रही थी तब पीछे से किसी ने दोस्त कहकर आवाज दी। हथनी ने पीछे मुड़कर देखा, हिरण दौड़कर हथनी के पास आया। क्या हुआ दोस्त, रास्ता भटक कर परेशान हो रही हो? चलो मैं ले चलता हूँ। ऐसा कहकर हिरण हथनी को ले जाने लगा। रास्ते में हिरणी थी, बाकी जानवर उससे बात कर रहे थे। दोस्त आ गई, दोस्त आ गई, ऐसे उछल उछल कर कहने लगा। दोस्त, तुम भी गर्भवती हो ना? यहाँ आराम से बैठ जाओ, थोड़ा पानी पी लो।
हिरण ने अच्छे से अतिथि सत्कार किए। उस समय तक हथिनी ने पानी भी नहीं पिया था। ये बात उसे तभी याद आई। तृप्त होकर उसने पानी पिया। हिरण, हिरणी और बाकी सभी जानवरों ने उसको बहुत मान दिया। बड़े प्यार से उसे गर्भावस्था में लेने वाली सावधानियां बताने लगे। उस हथिनी का आना मानो उनके उत्साह का कारण बन गया था। कुछ देर हथिनी वहीं थी, फिर वहां से चली गई। लौटते समय उसकी आंखों में नमी थी, पर वो निराशा के नहीं थे। इस कहानी से हमें ये सीख मिली कि मान मर्यादा वहाँ नहीं होता जहाँ बड़ा रुतबा हो, बल्कि वहाँ होता है जहाँ बड़ा दिल हो।